सो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे हम Adobe Premiere Pro में Glitch Transitions को हम कैसे यूज कर सकते हैं, कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे एक प्रोजेक्ट जो है ऑलरेडी बना रखा है, उसमें कुछ जो है क्लिप्स यहाँ पे डाल रखी हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने पांच क्लिप डाल रखी है यहाँ पे। सो इन ट्रांजि इन क्लिप्स के बीच में कहीं पे भी कोई ट्रांजिशंस जो है मैंने अभी अप्लाई नहीं करी है। सो मैंने ट्रांजिशन जो है ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है और आप भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो बेसिकली आपको ट्रांजिशंस को इंपोर्ट करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे इफेक्ट सेक्शन में जाना है। ये यहाँ पे आपको दिखेगा, कुछ सेगमेंट में आपको यहाँ पे दिख सकता है, वो डिपेंड करता है कि आपने उसको कहाँ पे tool bar as a tool bar कहाँ पे रखा हुआ है। सो मैं यहाँ पे आपको बेसिक इफेक्ट्स में जाने के बाद में प्रीसेट पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे import प्रीसेट करना है। import प्रीसेट करने के बाद में ये देखिए मैंने यहाँ पे ये पैक डाउनलोड कर रखा है। इस पैक को जो है मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। सो import करने के बाद में क्या होगा, यहाँ पे देखिए ये इस नाम से यहाँ पे आपको दिखेगा ट्वेंटी Glitch Transitions के नाम से आपको प्रीसेट में यहाँ पे दिखेगा। अब आपका इंपोर्ट होने के बाद में क्या है कि आपको उसको यूज कैसे करना है। यूज करने के लिए क्या करना है, जिस भी क्लिप पे आपको उसको यूज करना है तो उसमें क्या करना है कि आपको ये डिसाइड कर लेना है पहले कि कितने सेकंड के लिए उसको यूज करना है। लाइक मैं यहाँ पे पाँच सेकंड के लिए इसको यूज कर लेता हूँ, तो मैं पाँच सेकंड पे जा करके यहाँ पे एक कट लगा देता हूँ। कट लगाने के लिए आप ये रेजर टूल का यूज कर सकते हैं, अदरवाइज आप शॉर्टकट की यूज करना चाहते हैं तो कंट्रोल के से भी आप इसको कट लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जितनी भी क्लिप्स हैं मैं सब पे एक एक कट लगा लेता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने लमसम फाइव सेकेंड्स का ले लिया है कि कट लगा दिया मैंने। यहाँ पे भी मैं एक कट लगा देता हूँ और यहाँ पे भी एक कट मैंने लगा दिया है कंट्रोल के से, और एक कट मैंने यहाँ पे लगा दिया है। सो अब ये जितने भी ट्रांजिशंस हैं आपको जो है कुछ ट्रांजिशंस आपको देखिए लेफ्ट राइट में दिख रही है, जैसे कि आपको यहाँ पे लिखा हुआ लेफ्ट राइट, कुछ जो है आपको लेफ्ट राइट नहीं दिखेंगे। तो लेफ्ट राइट ट्रांजिशंस यूज करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको कि ये एक ही ट्रांजिशन जो है लेफ्ट राइट होगी। तो जैसे आपको यहाँ पर के पहले बिगिनिंग के बिगिनिंग में, एक के बिगिनिंग में आपने कट लगाया है, सो और ये जो दूसरा कट लगाया है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके एंड पे भी एक कट लगाना पड़ेगा यहाँ पे उस ट्रांजिशन को यूज करने के लिए। सो आप क्या करेंगे कि लेफ्ट ट्रांजिशन को यहाँ रख देंगे इस क्लिप के, ये जो पहली क्लिप एंड हो रही थी यहाँ पे, ये यहाँ पे एंड हो रही थी, और जो दूसरी क्लिप बिगिनिंग हो रही है वहाँ पे इसको राइट को हम रख देते हैं। तो जब लेफ्ट राइट को यहाँ पे ऐसे रखेंगे तो ये हमारी क्लिप जो है ऐसे काम करेगी, ये देखिए। सो जहाँ पे लेफ्ट राइट, जहाँ पे एक ही क्लिप के दो सेगमेंट आपको नजर आएंगे उसको आपको ऐसे यूज करना है। जहाँ पे सिंगल जहाँ पे सिंगल ट्रांजिशन है वहाँ पे उसको आपको कैसे यूज करना है मैं दिखा देता हूँ। किसी भी, जैसे हमने यहाँ पे इस क्लिप के फर्स्ट में कट लगाया है तो किसी भी ट्रांजिशन को आप ले जा करके इस क्लिप के ऊपर ड्रॉप कर दीजिए। सो आप देख पाएंगे कि ये पहली ट्रांजिशन है, ये हमारी कैसे काम करती है। देखिए ऐसे ही जहाँ पे भी हमने कट लगाए हैं, जैसे मैंने यहाँ पे एक कट लगाया है, यहाँ पे एक कट लगाया है और यहाँ पे भी एक कट लगाया है। तो आप किसी भी ट्रांजिशन को ले जा करके आप इसके ऊपर लाइक मैंने ड्रॉप कर दिया है, एक इसके ऊपर ड्रॉप कर दिया है और एक इसके ऊपर ड्रॉप कर दिया है। सो अगर आप अब यहाँ से देखेंगे अपनी क्लिप को <clears throat> सो ट्रांजिशंस जो है आपको यहाँ पे ये देखिए, ये ट्रांजिशन है, ये आपको यहाँ पे ऐसे दिखेगी। ड्यूरेशन आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और ये जो ट्रांजिशन है डाउनलोडेबल लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वहाँ से इसको डाउनलोड, ये देखिए सेकंड ट्रांजिशन है, तो ये आप ऐसे काम करेगी। मैंने आपको यहाँ पे चार पाँच एग्जांपल्स दिखाए हैं यूज करने के, आप ट्वेंटी ट्वेंटी जितने भी हैं ट्वेंटी ट्रांजिशन है आप सारी इसमें यूज कर सकते हैं। ये सब एक ही थीम पे बेस्ड है, ग्लिच बेस्ड ट्रांजिशंस है। ये देखिए यहाँ पे ये ऐसे काम करेगी। सो आप इजीली फ्री में इनको डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं।